MP board supplementary result out. जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश की तरफ से क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का सप्लीमेंट्री रिजल्ट आ चुका है। जल्द से जल्द आप यहाँ पर अपना सप्लीमेंट्री रिजल्ट ज़रूर चेकआउट करेंगे। कैसे चेकआउट करेंगे और कैसे आप यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट आप यहाँ पर चेक करेंगे, कौन सी साइट है, संपूर्ण जानकारी आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो वीडियो को अंत तक बने रहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर एम पी बी एस सी की साइट पे आपको आ जाना है। इस साइट की लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप डायरेक्ट क्लिक करके इस साइट पे आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप जब नीचे की साइड आएंगे तो आपको यहाँ पर परीक्षा परिणाम पे है, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपका पास एक टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अब आप इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो एग्ज़ाम रिजल्ट आ चुके हैं उनके यहाँ पर पूरे नोटिफिकेशन आ चुके हैं। तो जैसे कि यहाँ पर अभी ट्वेल्थ का रिजल्ट आ चुका है, यहाँ पर टेंथ का रिजल्ट भी आप यहाँ पर जल्दी देखेंगे तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर अपने रोल नंबर यहाँ पर डालने होंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर रोल नंबर डालेंगे। आपके जो ट्वेल्थ में एडमिट कार्ड है उसमें यहाँ पर रोल नंबर दिए रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर भी यहाँ पर आप उसी एडमिट कार्ड में मिल जाएंगे और यहाँ पर सबमिट नाउ पे क्लिक करेंगे। अब यदि आपके पास रिजल्ट आ चुके हैं तो आप यहाँ पर इसको चेकआउट कर लेंगे। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट चेकआउट कर लेना है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए आए तो आपके अपने चैनल digital suchna यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। Thank you so much.